पतंजलि वैदिक गुरुकुलम को लेकर आप सभी भाइयों के काफ़ी सारे क्वेश्चन आ रहे थे तो इस वीडियो में आपको सभी आपके प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे। ये कहाँ पर है, कितनी फ़ीस लगती है, यहाँ पर आहार कैसा है, जहाँ पर क्या पढ़ाया जाता है, जहाँ पर कितने समय के लिए आ सकते हैं, एज लिमिट क्या है, जहाँ पर आहार कैसा है, जहाँ पर व्यवस्था कैसी है, जहाँ का माहौल कैसा है। तो सबसे पहले पतंजलि वैदिक गुरुकुलम पूज्य स्वामी परम पूज्य स्वामी रामदेव जी द्वारा संचालित, उनके मार्गदर्शन में यहाँ पर ब्रह्मचारी अपने अध्यात्म पथ पर आगे बढ़ते हैं। और इसमें अभी जो ब्रह्मचारी हैं, इस गुरुकुल का जो बोर्ड है, भारतीय शिक्षा बोर्ड, जो स्वामी जी महाराज द्वारा उसको संचालित, उसको स्थापित किया गया है। यूनिवर्सिटी ऑफ पतंजलि से जहाँ पर ब्रह्मचारियों की पढ़ाई चलती है, जाने की बोर्ड वही है, उसी में ही ग्रेजुएशन होती है। और ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन आगे भी जिसको पढ़ना है वो पढ़ सकता है। तो प्लस टू करके आए तो बेहतर रहेगा, नहीं तो यहाँ पर आके भी प्लस टू करवा देते हैं अगर कोई टेंथ के बाद आना चाहता है। इसमें सबसे पहले वैदिक गुरुकुलम उत्तराखंड हरिद्वार में है, पतंजलि योगपीठ। तो एज लिमिट कम से कम चौदह प्लस बारह प्लस, कम से कम मैं कहूँगा कि चौदह से ऊपर आए तो वो सही है, और ऊपर मैक्सिमम चालीस तक आ सकते हैं आप लोग। और फीस जहाँ पर सब कुछ निःशुल्क है, कुछ भी फीस नहीं है। आहार बिल्कुल सात्विक आहार मिलता है और सुबह तीन पैंतालीस पर उठ जाते हैं। बाकी इसके बारे में, आहार और दिनचर्या के बारे में तो डिटेल में अलग से वीडियो हम हम लोग डाल देंगे। और इसके अलावा और क्या क्वेश्चन आ रहे थे आप लोगों के? अभी इस अप्रैल के महीने में और दिवाली के समय दो टाइम यहाँ पर एडमिशन चलता है, तो अभी आप लोग आ सकते हैं अप्रैल में। और दिवाली के समय दो बार ब्रह्मचारियों को गुरुकुल में लिया जाता है, गुरुकुलों में ब्रह्मचारियों का प्रवेश होता है। तो फीस मैंने आपको बता दी कि सब कुछ निःशुल्क है, एज लिमिट आपको बता दी, स्थान आपको बता दिया। तो कौन कौन आ सकते हैं, जिस जिसके अभी तक शादी नहीं हुई है, क्योंकि सिंपल सी बात है गुरुकुल में गृहस्थी का तो क्या काम है ना। और सबसे बड़ी बात वो है कि इस गुरुकुल में सिर्फ और सिर्फ वही लोग आ सकते हैं जो इस भगवत प्राप्ति पर आगे बढ़कर जाने की आजीवन ब्रह्मचारी रहना चाहते हैं। तो मैं आपको दोबारा बता देता देता हूँ, जो आजीवन ब्रह्मचारी रहना चाहते हैं वही यहाँ पर उनका ही प्रवेश आना है। तो आप लोग कहेंगे कि अरे हम तो आना चाहते थे, हम तो आजीवन नहीं कुछ कुछ सालों के लिए आना चाहते थे। तो आपको अगर शास्त्र अध्ययन करने हैं तो आप फिर पतंजलि यूनिवर्सिटी में आ सकते हैं, हमारा कॉलेज आप उसमें आ सकते हैं। लेकिन इसके अलावा आप सबको तो पता ही है, हमारा कालवा गुरुकुल हरियाणा जींद में है। आपको अगर कुछ समय के लिए जाना है ना, चार महीने एक साल के लिए, तो आप वहाँ पे जाके रह सकते हैं। अगर आपका घर पे ब्रह्मचर्य पालन नहीं हो सकता है तो आप गुरुकुल कालवा में जा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर तो ऐसा ही है कि जो आजीवन, जो जिनके संसार से वैराग्य हो चुके हैं ना, यानी कि जो फिर शास्त्र अध्ययन में, वेद अध्ययन में इस ब्रह्मचर्य पथ पे आगे बढ़ना चाहते हैं, वही इस गुरुकुल में उनका, उनको ही रखा जाता है। तो ये सब जानकारी थी, तो सब कुछ निःशुल्क है, आहार बहुत ही सात्विक है। तो इसके अलावा और कोई क्वेश्चन हो, मुझे लगता है सभी क्वेश्चन लगभग कवर हो चुके हैं। कैसे एडमिशन लें, एडमिशन कुछ नहीं है, बस आप अप्रैल में अपना आ सकते हैं, अपने डॉक्यूमेंट्स लेके आएँ। तो ये छोटी सी वीडियो में हमने लगभग कुछ जल्दी जल्दी से पूरी जानकारी दे दी है। इसके अलावा और कोई क्वेश्चन हो तो बता देना, शायद लगभग सभी क्वेश्चन कवर हो चुके हैं। तो फिर मुलाकात होगी। लेकिन अगर आपको यही क्वेश्चन आएगा कि हम कुछ समय के लिए आना चाहते थे, तो आप कालवा गुरुकुल, जो हमारा दूसरा गुरुकुल है, उसके बारे में तो लगभग सभी लोग जानते ही हैं। तो वहाँ पर आप जींद, कालवा, हरियाणा में आप वहाँ पे कुछ समय के लिए ब्रह्मचर्य पालन के लिए जा सकते हो।